Modi Nagar नाम से इतना तो समझ में आता है कि इस नगर को बसाने वाला कोई मोदी ही होगा। एक जमाने में ये शहर फैक्ट्रियों के लिए जाना जाता था। यहाँ रोजगार के लिए लोग दूर-दूर से आते थे, लेकिन आज सच्चाई Modinagar में रहने वाले लोग जानते हैं। इन सब के लिए जिम्मेदार MODI Group है। Modinagar की स्थापना उत्तर प्रदेश के एक प्रसिद्ध व्यापारी सेठ गुजारमल मोदी ने 1933 में की थी। वहीं 1975 में जब गाजियाबाद जिला बना तब Modinagar को तहसील घोषित किया गया। गाजियाबाद से 25 किलोमीटर उत्तर पूर्व दिल्ली मैसूर नेशनल हाईवे 58 पर Modinagar शहर है। 1933 में Modinagar की स्थापना करके मोदी परिवार ने यहां कई उद्योगों की स्थापना की, जिसकी शुरुआत एक चीनी उद्योग से की गई। शुरू-शुरू में Modinagar 571 एकड़ जमीन में बसा था। उस समय ये ऐतिहासिक शहर बेगमाबाद का हिस्सा हुआ करता था, जिसकी स्थापना नवाब जफर अली ने किया था। उनकी पत्नी बेगम की निधन के बाद इस शहर का नाम बेगमाबाद पड़ा। MODI Group ने बेगमाबाद के किसानों से हजारों एकड़ जमीन लीज पर ली। कई किसानों ने जमीन फ्री में दे दी ताकि यहाँ और दूर दराज के लोगों को रोजगार मिल सके। मोदी परिवार ने शुरुआत में कई फैक्ट्रियां लगाईं, मजदूरों के लिए कॉलोनियां बसाईं, स्कूल कॉलेज खोले, हर वो सुविधा देने की कोशिश की जिससे लोग आराम से रह सकें और शहर का नाम रखा गया Modinagar. Modinagar की शुरुआत बहुत अच्छी हुई थी। कहा जाता था उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जब भी Modinagar के रास्ते से गुजरते थे तो उनकी गाड़ी अपने आप Modinagar में ठहर जाती थी। यही नहीं, मुकेश अंबानी जो देश के सबसे अमीर आदमी हैं, एशिया और पूरी दुनिया में मुकेश अंबानी की चर्चाएं होती हैं, उस मुकेश अंबानी के पिता धीरू भाई अंबानी एक जमाने में Modinagar से कपड़े खरीदकर व्यापार किया करते थे। इससे समझ लीजिए Modinagar का देश भर में क्या जलवा हुआ करता था। लेकिन Modinagar की चमक ज्यादा नहीं रही। MODI Group पर ग्रहण लग गया। परिवार की आपसी फूट और पारिवारिक खींचतान के चलते फैक्ट्रियों में हड़तालें होने लगी। एक के बाद एक MODI Group की फैक्ट्रियां बंद होने लगी। एक तरफ मोदी परिवार में आपसी कलह थी, मजदूर यूनियन MODI Group के सामने लामबंद हो गई। MODI Group ने मजदूर यूनियनों का सिर कुचलने के लिए हर संभव कोशिश की। कुछ मजदूर यूनियन के नेताओं को धन के बल पर खरीद दिया गया, कुछ नेताओं की आवाज दबा दी गई और जो माना नहीं वो एक एक कर संदिग्ध परिस्थितियों में मरते गया। उनमें से एक की मूर्ति आज भी हापुड़ रोड पर स्थित है। लगातार फैक्ट्रियों के बंद होने से लाखों मजदूर बेरोजगार हो गए।
भूखमरी के हालात पैदा हो गए, जिसके चलते लाखों मजदूर मजबूरी में पलायन कर गए और जो कुछ बचे उन्होंने MODI Group के खिलाफ इलाहाबाद हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इसके बाद MODI Group के बंटवारे का सिलसिला शुरू हो गया और जिसके हिस्से में जो आया उसने उसको बेचना शुरू कर दिया। पैसों की ताकत और राजनीतिक पकड़ के चलते मोदी परिवार ने नियम और कायदे कानूनों के साथ-साथ मजदूरों के आंदोलनों को भी कुचल दिया। MODI Group के खिलाफ आज भी इलाहाबाद हाईकोर्ट में मजदूर केस लड़ रहे हैं। 2010 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने लेबर एक्ट 2500 के तहत MODI Group को दोषी ठहराया। हाईकोर्ट ने MODI Group के खिलाफ आरसी जारी कर मजदूरों का बकाया भुगतान करने का फैसला सुनाया था और मजदूरों का भुगतान होने तक फैक्ट्री को यथास्थिति में बंद करने का फैसला सुनाया था, जिसके खिलाफ MODI Group पैसों के दम पर दोबारा हाईकोर्ट चला गया। MODI Group पर तब से लेकर अब तक कोई असर नहीं हुआ और वो मौज में रहने लगे। लेकिन जो मजदूर पहले मर रहा था वो आज भी मर रहा है। इसलिए इनकी आवाज बनकर हम साथ में खड़े हैं। दर्द पुराने काफी हैं, क्योंकि खबर अभी भी बाकी है। देखते रहिए लोकल वोकल न्यूज।